हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको Excel में Goal Seek फार्मूले के बारे में बताऊंगा। Goal Seek फार्मूला बहुत ही बेहतरीन फार्मूला है। आप इसके जरिए किसी भी काम को करने के लिए उसमें कितनी क्षमता का उपयोग किया जाता है उसको कैलकुलेट कर सकते हैं। जैसे कि आपको इसके नाम से ही महसूस हो रहा होगा कि Goal Seek यानी कि गोल, किसी भी टारगेट को अचीव करने के लिए हमें उसके लिए कितना एफर्ट लगेगा वो हम Excel में कैलकुलेट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम पहले एग्जाम्पल के जरिए सीखते हैं कि किस प्रकार से हम Goal Seek फार्मूले का उपयोग करते हैं।
यहाँ पर देखिए दोस्तों, इस टेबल के अंदर क्वांटिटी, रेट और अमाउंट लिखा हुआ है। अब इसमें देखिए क्वांटिटी बारह हज़ार किलो है और पंद्रह हज़ार रुपये के रेट के हिसाब से एक लाख अस्सी हज़ार रुपये का अमाउंट बनता है। यहाँ पर हमने अमाउंट वाले कॉलम के अंदर फार्मूला लगा रखा है, क्वांटिटी और रेट को मल्टीप्लाई किया हुआ है। अब हमारा यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि यदि हमें रेट तो हमें पंद्रह रुपये ही रखना है और हमें प्रॉफिट हमें दो लाख रुपये का चाहिए, तो कितनी क्वांटिटी हम यहाँ पर इंक्रीज कर सकते हैं, तो वो हमें कैलकुलेशन करनी है। जो हमारा रेट है वो पंद्रह रुपये ही रहेगा और क्वांटिटी जो हमारी बारह हज़ार किलो है, यहीं पर हम कुछ भी एडिट कर सकते हैं, इस क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं, लेकिन रेट वाले कॉलम के अंदर हमें बिल्कुल भी छेड़खानी नहीं करनी है। तो ऐसी कंडीशन में हम Goal Seek फार्मूले का यूज़ करते हैं। Goal Seek फार्मूले की वजह की मदद से हम चुटकियों में कैलकुलेशन पता लगा सकते हैं कि यहाँ पर क्या आना चाहिए था। तो अभी देखिए हमें दो लाख रुपए का प्रॉफिट चाहिए, जबकि अमाउंट आ रहा है एक लाख अस्सी हज़ार रुपये का। तो इसको देखिए अब किस प्रकार से मैं यहाँ पर कैलकुलेट करूँगा। और देखिए मैं रेट को बिल्कुल भी नहीं छेड़ूंगा, केवल क्वांटिटी को ही हम यहाँ पर एडिट करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर हम अब हम Goal Seek फार्मूले का यूज़ करने जा रहे हैं। Goal Seek फार्मूले से हम यहाँ पर इस क्वांटिटी का पता लगाएंगे। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर देखिए what if analysis, यहाँ पर देखिए आपको सबसे पहले डेटा पे क्लिक करना है। What if analysis पे क्लिक करते हैं तो देखिए Goal Seek यहाँ पर लिखा हुआ आता है। Goal Seek के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक पॉपअप आएगा, नई विंडो ओपन हो जाएगी। अब ये कहता है टू सेल, ठीक है, सेट सेल कि मतलब आप इस जो सेल के अंदर, कौन सी सेल के अंदर आप अपना चेंजेस चाहते हैं, अमाउंट में फ़र्क, अपना टारगेट जो आपका है वो क्या है आपका सेट सेल, उस टारगेट को यहाँ पर उस सेल को सिलेक्ट कीजिए। पहले हमने देखिए एक लाख अस्सी हज़ार वाली सेल को सिलेक्ट किया। अब हमें टू वैल्यू कितना टारगेट आपको चाहिए, हमें दो लाख रुपए का टारगेट चाहिए, तो हमने वैल्यू लिख दी। अब कहता है कि बाय चेंजिंग सेल, आप कौन सी सेल के अंदर चेंज करना चाहते हैं। तो देखिए हम ये बारह हज़ार किलो वाली सेल को चेंज करना चाहते हैं, तो हमने इसको सिलेक्ट किया। अब देखिए मैं जैसे ही ओके करता हूँ और देखिए मैं फिर से ओके करता हूँ तो देखिए इसने बता दिया कि तेरह हज़ार तीन सौ तैंतीस किलो हमें यहाँ पर क्वांटिटी सेल करनी होगी, उसके बाद ही हम दो लाख का प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर हमें दो लाख रुपए का प्रॉफिट यहाँ पर दिखाई देगा। अब हमारा अगला ये क्वेश्चन ये है कि यदि हमें क्वांटिटी ना चेंज करके हमें रेट चेंज करना होता और फिर हमें दो लाख रुपए का प्रॉफिट चाहिए होता तो वो हम कैसे करते। ठीक है, दोबारा से Goal Seek फार्मूले का यूज़ करूँगा। देखिए मैं यहाँ पर व्हाट इफ़ एनालिसिस में जाऊँगा और यहाँ पर Goal Seek के ऊपर मैं करूँगा क्लिक। अब देखिए हमें target set cell, set cell amount वाली देखिए हमने इसको सिलेक्ट कर लिया। अब टू वैल्यू कितनी हमें वैल्यू चाहिए, हमें दो लाख रुपए की वैल्यू चाहिए। अब चेंजिंग सेल, अब की बार हमें रेट वाले कॉलम के अंदर चेंज करना है तो हम रेट वाले कॉलम को करते हैं सिलेक्ट, ठीक है, और ओके पे करते हैं हम क्लिक। जैसे ही देखिए मैं ओके पे क्लिक करूँगा बता देगा कि कितना रेट यहाँ पर हमें बढ़ाना पड़ेगा कि जिससे हमें दो लाख का प्रॉफिट हो जाए। देखिए हमने जैसे ओके पे क्लिक किया इसने बता दिया सोलह पॉइंट सड़सठ रुपये हमें यहाँ पर इंक्रीज करना होगा, उसके बाद ही हम दो लाख रुपए का प्रॉफिट गेन कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट फॉर्मूले की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए इस टेबल के अंदर स्टूडेंट का नाम लिखा हुआ है और उसके मार्क्स लिखे हुए हैं, टोटल आ रहा है नीचे। और देखिए इसका हमने परसेंटेज निकाला हुआ है कि 59% उसने यहाँ पर नंबर प्राप्त किए हुए हैं। देखिए टोटल 600 हैं और 355 उसने प्राप्त किए, फॉर्मूला लगा रखा है हमने देखिए 59 वाले कॉलम में, तो बता रहे हैं कि 59 मार्क्स इसने प्राप्त किए हैं। अब हम ये चाहते हैं कि हमें पैंसठ परसेंट नंबर यहाँ पर लाने थे, और यदि अब ये देखिए इंग्लिश वाले जो सब्जेक्ट है उसमें सैंतालीस नंबर है, सबसे कम नंबर उसमें है। उस सब्जेक्ट के अंदर कितने नंबर वो और लाता कि जिससे यहाँ पर 65% नंबर हो जाते। तो हमें केवल इंग्लिश वाले सेल के अंदर ही चेंज करना है, बाकी सेल में हमें कुछ नहीं करना। बाकी सभी नंबर उसके ठीक हैं। वो कहता है कि यदि मैं इंग्लिश में और ज़्यादा नंबर ले आता तो मेरे पैंसठ परसेंट हो जाते, तो मुझे कितने और नंबर लाने थे जिससे मुझे पता चल जाए कि मेरे पैंसठ परसेंट नंबर हो जाते। तो हमें केवल इंग्लिश वाली सेल के अंदर ही करेक्शन करना है, ठीक है। तो यहाँ पर फिर से हम देखिए Goal Seek फार्मूले का यूज़ करने जा रहे हैं, बड़े आपको ध्यान से देखना है। यहाँ पर देखिए मैंने देखिए Goal Seek के ऊपर मैंने किया क्लिक, Goal Seek के ऊपर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद में देखिए कहता है सेट सेल, हम देखिए परसेंटेज वाली सेल को करते हैं सिलेक्ट, ठीक है। अभी कह रहा है टू वैल्यू, और वैल्यू कितनी चाहिए आपको, हमें चाहिए 65%। अब देखिए परसेंटेज में है तो हम यहाँ पर भी वैल्यू परसेंटेज में ही लिखेंगे, इसलिए मैं यहाँ पर लिखता हूँ 65%। अब अगला ऑप्शन है बाय चेंजिंग सेल, आप कौन सी सेल के अंदर चेंज करना चाहते हैं। हम देखिए केवल इंग्लिश वाले जो नंबर हैं 47 वाली सेल पे क्लिक करते हैं, इसको सिलेक्ट करते हैं और फिर हम करते हैं ओके पे क्लिक। ओके पे क्लिक करेंगे तो जैसे ही देखिए ओके पे क्लिक करूँगा, देखिए ये हमें बता देगा कितने नंबर यहाँ पे आने चाहिए। देखिए ये कह रहा है कि 82 नंबर यहाँ पर आते तो आपके 65% नंबर हो जाते, ठीक है। तो ये कह रहा है कि 82 नंबर यदि आप लेकर आते तो यहाँ पर 65 नंबर सिक्सटी फाइव परसेंट यहाँ पर मार्क्स होते। चलिए अब हम अपने नेक्स्ट फॉर्मूले की ओर बढ़ते हैं और नेक्स्ट फॉर्मूले में हम Goal Seek फार्मूला लगाएंगे। अब यहाँ पर देखिए हमने टेम्परेरी सा trading and profit and loss बना रखा है। अब देखिए यहाँ पर ग्रॉस प्रॉफिट वाले कॉलम में भी हमने फार्मूला लगा रखा है और यहाँ पर देखिए नेट प्रॉफिट वाले कॉलम में भी फार्मूला लगा रखा है। अब देखिए पहले ग्रॉस प्रॉफिट जो है हमारा यहाँ पर नीचे ट्रांसफ़र हो रहा है बाय ग्रॉस प्रॉफिट वाले कॉलम में। अब हमें कहा यह गया है कि नेट प्रॉफिट हमें तीन लाख पचास हज़ार रुपये चाहिए था, जबकि हमारा नेट प्रॉफिट आ रहा है तीन लाख पंद्रह हज़ार आठ सौ इकतालीस रुपये। अब हम यहाँ पर सेल के अंदर कितना इंक्रीमेंट करेंगे जिससे हमारा नेट प्रॉफिट तीन लाख पचास रुपये हो जाए। ठीक है, बाई सेल हमारी हमारी आप देख सकते हैं राइट साइड में एक लाख अट्ठारह लाख पंद्रह हज़ार सात सौ नब्बे रुपये है। अब इस सेल के अंदर कितना हम इंक्रीमेंट कर सकते हैं, कितना इस सेल को बढ़ा सकते हैं कि जिससे हमारा नेट प्रॉफिट जो हमारा तीन लाख पंद्रह हज़ार आठ सौ इकतालीस रुपये आ रहा है वो तीन लाख पचास रुपये हो जाए। तो वो हमें Goal Seek फार्मूले की मदद से यहाँ पर पता करना है। ठीक है, एक लाख इक्यासी हज़ार सात अट्ठारह लाख पंद्रह हज़ार सात सौ नब्बे रुपये भी आपको सेल दिखाई दे रही है। अब इस सेल को मैं कितना इंक्रीज करूँ कि हमारा नेट प्रॉफिट यहाँ पर तीन लाख पचास हज़ार रुपये आ जाए। अभी आपको देखिए मैं Goal Seek फार्मूला लगा के बताऊंगा, लेकिन आपको एक ध्यान रखना है कि प्रत्येक सेल के अंदर फार्मूला लगा हुआ होना चाहिए जहाँ पर आपको कैलकुलेशन आपकी आपने करनी है। जैसे देखिए यहाँ पे ग्रॉस प्रॉफिट वाले कॉलम में देखिए मैंने फार्मूला लगा रखा है, नेट प्रॉफिट वाले में लगा रखा है। तो आपके फार्मूले ज़रूर लगे होने चाहिए आपके टेबल के अंदर में, तभी आपका Goal Seek फार्मूला काम करता है। चलिए अब देखिए मैं Goal Seek पे जाता हूँ। देखिए यहाँ पर what if analysis में क्लिक करेंगे और उसके बाद में Goal Seek के ऊपर हम करते हैं क्लिक और Goal Seek पे क्लिक करा हमने। जैसे देखिए क्लिक करा इस प्रकार विंडो आ गई। अब देखिए सेट सेल, तो हम देखिए नेट प्रॉफिट वाले सेल पे करते हैं क्लिक, क्योंकि हमने इसके अंदर अपना टारगेट सेट करना है। तो देखिए हम यहाँ पे वैल्यू लिख देते हैं अब टू वैल्यू में तीन लाख पचास हज़ार रुपये। ठीक है, और कहता है फिर अगला ऑप्शन बाय चेंजिंग सेल, आप कौन सी सेल के अंदर चेंज करना चाहते हैं। ठीक है, तो हम क्या करते हैं पहले यहाँ पर हम बॉक्स के अंदर क्लिक करते हैं, बाय चेंजिंग सेल वाले बॉक्स पे क्लिक करते हैं। अब हमें सेल वाले सेल को करना है सिलेक्ट। ठीक है, हमने अट्ठारह पंद्रह सात सौ नब्बे को सिलेक्ट किया क्योंकि हमें इसी के अंदर चेंजेस करने हैं, इसलिए हमने इस वाले सेल को सिलेक्ट किया। फिर हम करते हैं ओके के ऊपर क्लिक करें। जैसे देखिए मैंने ओके पे क्लिक किया, इसने बता दिया कि हमारी सेल एक लाख सत्तासी सॉरी अट्ठारह लाख पचहत्तर हज़ार सात सौ अट्ठारह रुपये तक हम यदि यहाँ पर दिखाते तो हमारा नेट प्रॉफिट तीन लाख पचास हज़ार रुपये तक आता। ठीक है, अब हम अपने नेक्स्ट फॉर्मूले की ओर बढ़ते हैं, सॉरी नेक्स्ट एग्जांपल की ओर बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पर देखिए इस टेबल के अंदर अमित कुमार जो सैलरी अर्न करते हैं दो लाख सॉरी बीस हज़ार रुपये पर मंथ सैलरी सैलरी अर्न करते हैं और गोपाल दास सैलरी अर्न कर रहे हैं पच्चीस हज़ार रुपये। ठीक है, और गोपाल दास की जो सेविंग है पच्चीस सौ रुपये है, वो दस परसेंट अपनी सैलरी का बचाता है और नाइन्टी परसेंट एक्सपेंसेस के ऊपर खर्च करता है, ठीक है। और देख सकते हैं, देखिए पच्चीस हज़ार रुपये उसकी सैलरी है और यहाँ पर देखिए मैंने फार्मूला पुट किया हुआ है, इसका दस परसेंट सेविंग का पच्चीस सौ रुपये देखिए इसने बचाए और नाइन्टी परसेंट इसके एक्सपेंसेस होते हैं। और यदि ये पच्चीस सौ रुपये हर महीने बचाता है तो पाँच साल में कितने रुपये हो जाएंगे वो भी मैंने यहाँ पे निकाला हुआ है। देखिए यहाँ पर मैंने जो हमारी सेविंग को साठ, साठ महीनों से गुणा किया हुआ है, पाँच साल के अंदर साठ महीने होते हैं, तो ये एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये इसकी जो सैलरी हो जाती है, सॉरी डेढ़ लाख रुपये ये पाँच साल के अंदर बचा लेता है, ठीक है। अब अमित कुमार की सैलरी भी देखिए बीस हज़ार रुपये है, अमित कुमार की सैलरी बीस हज़ार रुपये है, पार्ट टाइम करता है वो, सौ रुपये एक घंटे के हिसाब से पार्ट टाइम करता है और वो महीने में बीस दिन काम करता है, जिससे उसके पार्ट टाइम इनकम होती है दो हज़ार रुपये। तो उसकी टोटल सैलरी यहाँ पर हो जाती है बाईस हज़ार रुपये, ठीक है। अब वो इस बाईस हज़ार का दस परसेंट बचाता है, तो दस परसेंट आप देख सकते हैं बाईस सौ रुपये आ रहा है और फिर नाइन्टी परसेंट उसके एक्सपेंसेस होते हैं, ठीक है। अब अमित कुमार कहता है कि भाई मैं अपने जो है सेविंग जो है मेरी दस परसेंट ही कर सकता हूँ और मैं एक्सपेंसेस भी अपने कम नहीं कर सकता, लेकिन उसको डेढ़ लाख रुपए पाँच साल के अंदर बचाने हैं, तो वो कितने घंटे और उसको पार्ट टाइम काम करना पड़ेगा कि जिससे उसके डेढ़ लाख रुपए हो जाएं, ठीक है। अब वो सैलरी तो कुछ सैलरी तो उसकी जो है वही रहेगी, लेकिन वो पार्ट टाइम के अंदर अपने पार्ट टाइम काम को बढ़ा सकता है, ठीक है। तो कितना पार्ट टाइम उसे करना पड़ेगा कि उसकी जो सैलरी है, जो उसकी सेविंग है पाँच लाख, पाँच साल बाद डेढ़ लाख रुपए हो जाए। देखिए मैंने यहाँ पर देखिए पार्ट टाइम वाले कॉल में फार्मूला लगा रखा है कि सौ रुपये प्रति घंटा के हिसाब से काम कर रहा है, बीस दिन काम किया तो दो हज़ार रुपये हो गए, ठीक है। अब यहाँ पर दो हज़ार की जगह पर उसे पाँच हज़ार रुपये पार्ट टाइम इनकम चाहिए ताकि उसकी इनकम टोटल पच्चीस हज़ार रुपये हो जाए गोपाल दास के बराबर, तभी उसके जो सेविंग है डेढ़ लाख तक पहुँचेगी पाँच साल में। तो उसे कितने घंटे और काम करना पड़ेगा कि उसके जो पार्ट टाइम इनकम है पाँच हज़ार रुपये हो जाए और उसकी सेविंग जो है फिर डेढ़ लाख रुपये हो जाए, ठीक है। तो देखिए प्रत्येक कॉलम में जहाँ पर सेविंग है, एक्सपेंसेस है, सभी में देखिए मैंने फार्मूले पुट किए हुए हैं, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो अब हमें ये पता करना है कि भाई जो अमित कुमार है, को अमित कुमार को गोपाल दास के बराबर सेविंग करने के लिए डेढ़ लाख रुपए उसको बचाने हैं, तो वो पार्ट टाइम के में, में कितना इंक्रीज कर सकता है, पार्ट टाइम जो है वो कितना और उसे करना पड़ेगा कि जो उसकी पार्ट टाइम इनकम बढ़कर यहाँ पर टोटल इनकम पच्चीस हज़ार रुपये हो जाए। अभी देखिए बाईस हज़ार आप देख रहे हैं तो उसे पच्चीस हज़ार चाहिए। तो हमें देखिए केवल वर्किंग आवर्स हम चेंज कर सकते हैं, अपने काम करने के घंटे बढ़ा सकते हैं, और तो हम कुछ नहीं कर सकते। तो वर्किंग आवर्स के अंदर भी हमें चेंज करना है। बाकी जो हमारा टेबल है एज इट इज़ बना रहेगा, सैलरी हमें कुछ नहीं छेड़नी है, और हमें डेज भी उसे कह रहा है कि वो बीस ही दिन काम करेगा, बीस दिन से ज़्यादा काम नहीं करेगा वो। और जो है कि सैलरी भी उसकी इतनी ही रहेगी पाँच साल तक, ठीक है। अब उसे डेढ़ लाख रुपए तक सेविंग भी करनी है, तो वो पार्ट टाइम में ही छेड़खानी कर सकता है, पार्ट टाइम वर्किंग ओवर जो है वही बढ़ा सकता है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं कर सकता। तो अब हम देखिए इसका फॉर्मूला पुट करते हैं, Goal Seek पे हम करते हैं क्लिक। ये मैंने देखिए Goal Seek पे क्लिक किया। अब ये कहता है सेट सेल, सेट सेल। तो हम देखिए पार्ट टाइम इनकम को बढ़ाना चाहते हैं, तो पार्ट टाइम इनकम दो हज़ार पे इसको हमने सेलेक्ट किया। अब टू वैल्यू, टू वैल्यू, ठीक है, मतलब कितनी वैल्यू चाहिए आपको पार्ट टाइम इनकम। हमें देखिए अभी दो हज़ार पे हमने सिलेक्शन किया, हमें पाँच हज़ार तक वैल्यू चाहिए, ठीक है। अभी कहते हैं चेंजिंग सेल, कौन सी सेल के अंदर आप चेंज करना चाहते हैं। अभी देखिए हम केवल वर्किंग ओवर वाली सेल पे चेंज करना चाहते हैं, तो हम वर्किंग ओवर देखिए हमारा वन है, हम यहाँ पर करते हैं क्लिक और ओके पे क्लिक करेंगे तो हमें बता देगा कि इसे कितने घंटे और काम करना पड़ेगा। जैसे मैं ओके पे क्लिक करता हूँ, ओके पे क्लिक करते देखिए इसने बता दिया कि इसने इसे एक घंटे की जगह ढाई घंटा और काम करना पड़ेगा, इसे बीस दिन तक ढाई घंटे और काम करना पड़ेगा, तब जाकर इसकी पार्ट टाइम इनकम होगी पाँच हज़ार रुपये और फिर इसकी टोटल इनकम बनेगी पच्चीस हज़ार रुपये और फिर इसकी सेविंग बनेगी पच्चीस सौ रुपये और फिर उसके बाद ये पाँच साल में डेढ़ लाख रुपए की सेविंग कर पाएगा, गोपाल दास के बराबर पहुंच पाएगा। अभी देखिए आप देख सकते हैं कि यहाँ पर डेढ़ लाख रुपए हो चुके हैं। तो देखिए प्रत्येक सेल के अंदर मैंने फार्मूला पुट किया हुआ है, जैसे ही हम सैलरी में इंक्रीमेंट करते हैं टोटल इनकम हमारी बढ़ती है, ऑटोमेटिकली कैलकुलेट कर लेता है कि हमारी पाँच साल में कितनी सेविंग होगी। तो आपको ये ध्यान रखना है कि आपके टेबल के अंदर फार्मूले ज़रूर लगे होने चाहिए। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इस वीडियो को लाइक कर देना, अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर कर देना ताकि उनको भी ऐसी जानकारी मिलती रहे।